हूँ सरस्वती और सरस्वती के Saras Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, बहुत अच्छी और टेस्टी मिठाई लेके आई हूँ आज, जिसका नाम है शक्कर पारे। और ये ना मेरा अपना ही रेसिपी है, मेरे मायके में बना हुआ था ये शादी में, तो मुझे वहाँ पे बहुत पसंद आया था। तो मैंने सोचा चलो अच्छा मैं अब घर जाऊँगी तो मैं बनाऊँगी, तो मैं अब आ गई हूँ, बना रही हूँ। तो जिसके लिए हमने लिया है ये कटोरी हमारा ये मैदा है और ये दो चम्मच और डाल रहे हैं, तो मतलब ये 200 ग्राम हमारा मैदा है। दो सौ दो सौ ग्राम मैदा हम ले रहे हैं। इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच बेकिंग पाउडर और दो चुटकी हम इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा। एक चौथाई चम्मच नहीं डालेंगे, दो चुटकी मात्र हम इसमें डाल रहे हैं बेकिंग सोडा और इसे मिला देंगे अच्छे से। ये बहुत अच्छे लगते हैं फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी मिठाई बनती है और तो क्रिस्पी रहती है ऊपर से, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट रहता है, तो खाने में बहुत मज़ा आता है। तो इसे हमने मिला दिया है और अब इसमें हम डाल देंगे ना एक चौथाई कटोरी घी। घी घी अगर आपके पास नहीं है तो आप डालडा भी डाल सकते हो इसमें। और इतना ही पानी, एक चौथाई कप कटोरी पानी भी हम डालेंगे इसमें। तो नाप वही रहेगा, आप किसी भी चीज़ से इस तरह से नाप लीजिए और इसे हम मिलाएंगे और इसी से हम अपना डो तैयार करेंगे। जो हम अपना आटा तैयार करेंगे ना, इसी से तैयार करेंगे। इसमें हम पानी वगैरह अलग से नहीं डालेंगे बिल्कुल भी। तो ये हमारा घी और पानी से अच्छा सा डो तैयार होगा। बिल्कुल ये ड्राई ही रहेगा, बहुत सॉफ्ट नहीं करेंगे इसको। तो इस तरह से तैयार हो चुका। अब इसे क्या करेंगे, एक पॉलीथीन से थोड़ी देर के लिए ना इसे ढक के इस तरह छोड़ देंगे दस से पाँच मिनट तक। तो हमारा दस मिनट हो चुका है और ये देखिए हमारा आटा बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गया है मैदा। और इसे हमने मसलना नहीं है बहुत ज़्यादा कि हमें मसल के इसे इस तरह से हमें सेट ही करना है, सिर्फ मसलना बिल्कुल भी नहीं है। तो इसे मैं सेट कर रही हूँ और बेलन के मदद से इसे हम बेलेंगे और दो तीन फोल्ड इसे बारी बारी के करके दिखाते हैं आपको। इसमें घी वगैरह नहीं लगाएंगे, इस तरह से हम फोल्ड कर कर के इसे बेल के तैयार करेंगे, क्योंकि इसे हमें मोटा ही रखना है, पतला तो करना नहीं है। इसे हम चौकोर में करेंगे, साइड जो फटा हुआ है इसको निकाल देंगे, बाद में हम इसे बना देंगे और चारों तरफ से हम इसे निकाल देंगे इस तरह से। चाकू की सहायता से इसे निकाल लेंगे और हाथ से इसे सेट करेंगे, बराबर करेंगे।
ताकि ये देखने में ना सुंदर लगे, जैसे हम लोग सुंदर लगते हैं <laughs> ऐसे ही ये भी लगे। तो ये देखिए इस तरह से हम इसे कट करेंगे। आप अपने हिसाब से जो शेप आपको पसंद हो उस तरह से आप कट कर सकते हो। तो मैं इस तरह कट कट करूँगी, पतले में करूँगी, बर्फ़ी नहीं बनाऊँगी, बस ये थोड़ा पतला पतला ही रहेगा, चौकोर में करूँगी बट पतला रहेगा, लंबा रहेगा थोड़ा सा। तो इसे हम कट करके आपको दिखा रहे हैं, साइड वाला निकाल देंगे, थोड़ा बहुत पतला हो गया है। और ये देखिए लेयर इसका दिख रहा है कितना मतलब जालीदार एकदम बना हुआ है। और ये जब तेल में जाएगा ना तो ये बहुत ही अच्छे से फूलेगा और बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। तो हमारा सारा तैयार हो चुका है, तो प्लेट में रख दिया हमने और तेल हमारा पहले से गर्म है तो एक एक करके हम इसमें डाल देंगे। लेकिन हाँ, गैस बिल्कुल ही मद्दा है, बिल्कुल जितना मद्दा हो सकता है उतना मद्दा है। इसमें हम इस तरह डालते जाएंगे सारे और ये अपने आप ही ऊपर आ जाएंगे धीरे धीरे करके। तो देखिए ऊपर सारे आ गए हैं। अब इसे हम उलट पुलट नहीं करेंगे, बस खाली ऊपर से ही थोड़ा सा इसे हम इस तरह दबाते हुए हल्का सा ऊपर तेल हो जाए इस तरह से करेंगे। अगर हम ये भी पलटेंगे ना तो ये टूट जाएगा, तोड़ना नहीं है हमें। तो इस तरह एक लेंगे, साइड में हमारा होता रहेगा शक्कर पारे और पैन ले रहे हैं तो इसमें डालेंगे एक कटोरी चीनी। तो एक कटोरी से ये थोड़ी सी ज़्यादा कम है और इसमें उतना ही पानी डालेंगे। तो ये आधी कटोरी पानी है, एक कटोरी चीनी में आधी कटोरी पानी हम डालेंगे तो ये हमारा चाशनी बिल्कुल अच्छा परफेक्ट तैयार होगा। और इसे बिल्कुल हमें एक तार नहीं बनाना है, बिल्कुल चिपचिपी ही रखना है। बहुत जैसे होता है ना कि एक तार, जब हम एक तार करेंगे ना, एक मिनट ये डालेंगे हम इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर, एक चौथाई चम्मच, मतलब इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाते हैं इसमें। थोड़ा सा डालेंगे केसर के धागे इस कलर के लिए। अगर आपके पास नहीं है तो आप मत डालिए, कोई बात नहीं, स्वाद तो वही रहेगा। तो ये हमारा चाशनी बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो बिल्कुल हम एक तार नहीं करेंगे फ्रेंड्स चाशनी, क्योंकि अगर हम एक तार कर दिए तो ये खिसखिस होने लगेगा और ऊपर से चीनी छूटता तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो इसे हम ऐसा नहीं करना है, बिल्कुल हल्का सा ही इसे चिपचिपा करना है। चलाते हुए कलर देखिए कितना प्यारा आ गया है इसमें केसर की वजह से। और इसे हम दिखा दें आपको चेक करके, तो इस तरह से बिल्कुल चिपचिपा ही होना चाहिए। तो मैं ज़्यादा करके दिखा रही हूँ, देखिए बिल्कुल भी एक तार नहीं बन रहा है, हल्का सा चिपक रहा है, बस इतना ही रहेगा। अब हम गैस कर देंगे बंद, इसे चलाते हुए थोड़ा सा साइड में रखेंगे और चलते हैं सपारे के तरफ। तो हमारा शक्कर पारे भी हो रहा है, इसे अब हम थोड़ा उलट पुलट कर देंगे। तो फ्रेंड्स हमारा साइड में हो चुका है, चाशनी भी तैयार हो गया है। मुझे वेट करना बिल्कुल पसंद नहीं है तो इसलिए मैं चाशनी पहले ही बना दी हूँ साइड में। और ये देखिए बिल्कुल कितना प्यारा कलर हमारे शक्कर पारे में आ रहा है।
ये रेसिपी आपको जो शक्कर पारे का थोड़ा सा फ्रेंड्स अच्छा लगे तो चैनल को एक लाइक दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी प्यारी प्यारी रेसिपी देखने के लिए। और ये देखिए हमारा पारे बिल्कुल तैयार हो चुका है और इसे हम अब निकाल देंगे एक प्लेट में। और ये देखिए एक प्लेट में हम इसे निकाल के रखेंगे। तो सारे हमारे पारे तैयार हो चुके हैं। अब हम चलते हैं चाशनी के तरफ। तो चाशनी भी हमारी बिल्कुल गर्म है और इसमें गरम गरम चाशनी, गरम गरम पारे दोनों ये साथ डाल देंगे। तो ये बहुत अच्छे से इसमें आ जाते हैं। जो चाशनी है इसके ऊपर चढ़ जाती है और गरम गरम में डालने से और ऊपर से खूब ज़्यादा क्रिस्पी रहता है, अंदर से सॉफ्ट हो जाता है ये। तो इसे अगर आपको ज़्यादा मीठा खाना है ना तो इसे छोड़ दीजिएगा दो तीन मिनट तक, और अगर आपको मीठा कम खाना है तो एक मिनट के अंदर ही इसे हम बाहर निकाल लेंगे चाशनी से। तो अब हमें हमें ज़्यादा मीठा नहीं खाना है तो अब हम इसे एक एक करके उलट पुलट करके फिर इसको निकाल देंगे तुरंत ही। इसे हम बिल्कुल भी इसमें नहीं छोड़ेंगे। तो देखने में प्यारा लग रहा है फ्रेंड्स, खाने में भी अच्छे लगेंगे। चम्मच के सहायता से थोड़ा सा ऊपर तक हम इसमें डाल देंगे इस तरह से, ताकि हमारी चाशनी अच्छे से घुल मिल जाए। और ये देखिए कितना प्यारा दिख रहा है, एक प्लेट में निकाल देते हैं हम। तो सारे एक प्लेट में हम निकाल दिए हैं। और ये देखिए हमारा शक्कर पारे बिल्कुल बनके तैयार है। फ्रेंड्स एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छे हैं और मेहमान आ रहे हैं तो फटाफट बन जाने वाला है। कोई अचानक से आवे या बता के आए, इसे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा और बहुत ही टेस्टी लगते हैं। ऊपर से देखिए कितने प्यारी शाइनिंग दिख रही है। और ये देखिए हम आपको तोड़ के एक दिखा रहे हैं, तो देखिए कितना अच्छा लेयर आ गया है और अंदर तक बिल्कुल दिख रहा है ये, मतलब अंदर तक पका हुआ है, बहुत क्रिस्पी और खस्ता बना हुआ है। तो ये हमारा शक्कर पारे रेसिपी है फ्रेंड्स। इतने देर बने रहते हो आप लोग, इसके लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।